Hello students, welcome to my channel. ये है fishery लेक्चर फोर, जिसमें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं fish predators and their control के बारे में। अब फिशेज है तो Fish predators भी होंगे, और अब ये Fish predators क्या होते हैं, इसके कंट्रोल मेजर्स क्या होते हैं, ये इस लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे प्रेडेटर्स क्या होते हैं। Any animal which prey upon the fish is called as fish predator. अब कोई भी ऐसे एनिमल जो फिशेस के ऊपर फीड करते हैं वो कहलाए जाते हैं Fish predators. अभी Fish predators वेरियस ग्रुप से बिलोंग करते हैं, जैसे कि पाइसेस यानी कि फिशेस, एम्फीबियन जो कि लैंड और वाटर दोनों में रहते हैं, रेप्टिलिया यानी कि जैसे स्नेक और एव बर्ड्स, और एक्वेटिक इंसेक्ट, एक्वेटिक इंसेक्ट यानी कि जो वाटर के ऊपर रहने वाले इंसेक्ट है वो एक्वेटिक इंसेक्ट। बट इन सब में से जो मोस्ट ज़्यादा मोस्ट Fish predators होते हैं वो होते हैं पाइसेस और एक्वेटिक इंसेक्ट। ऑफकोर्स जो पानी में ज़्यादा रहते हैं वही उस पर ज़्यादा फीड करेंगे। सो, अभी ये प्रेडेटर्स क्या करते हैं, जो उसका लार्वल स्टेज होता है ना कल्टीवेबल स्पेसिस का, उसके ऊपर फीड करते हैं। लार्वल स्टेज मतलब जो बहुत ही इनिशियल स्टेज होता है फिशेस का, उसके ऊपर फीड कर लेते हैं। अब इनिशियल स्टेज ही डिस्ट्रॉय हो जाएगा तो फिश ग्रो ही नहीं हो पाएंगी, वहीं पे उसकी डेथ हो जाएंगी। तो ठीक है, they do not, they not only feed on a cultivable variety but also compete with them for a food and space. अभी सिर्फ उनके ऊपर फीड नहीं करते, उसके साथ साथ उनके साथ कम्पीट करते हैं खाने और रहने दोनों के लिए। सो इनका पॉन्ड में से निकालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, उसके बाद हम लोग देखेंगे प्रेडेटरी फिशेस क्या होते हैं। The fishes which are piscivorous in habit but economically important are called predatory fishes. अभी ऐसी फिशेज जो पिसीवोरस इन हैबिट्स होती है, देखो ऐसी फिशेज जो दूसरी फिशेज को खा लेती है बट वो इकोनॉमिकली भी इंपॉर्टेंट होती है, यानी कि उसकी मार्केट वैल्यू भी काफ़ी अच्छी होती है। सो इसे कहते हैं प्रेडेटरी फिशेज, जिसके एग्जांपल है क्लेरियस, वलागो, चना, सिंगी और नोक्टोपेरस। अभी हम लोग देखेंगे वीड फिश किसे कहते हैं। सम अनइकोनॉमिक फिशेस यानी जिनकी मार्केट वैल्यू कम है या फिर नहीं है, स्मॉल साइज कम छोटी साइज़ की होती है और पिसीवोरस, पिसीवोरस फिश होती है यानी कि दूसरे फिशेस पे फीड करने वाली। That are naturally occur और एक्सीडेंटली इंट्रोड्यूस, यानी कि जब हम स्टॉक कर रहे होते हैं दूसरे फिशेस को, जिस फिश को हमको वाटर में ग्रो करना है, उन फिशेस के साथ ये गलती से उस पॉन्ड में इंट्रोड्यूस हो जाती है। सो ऐसी फिशेस कहलाई जाती है वीड फिश, जिसकी एग्जांपल है ऑक्सीगेस्टर, एम्बेसिस एंड चिलर। ठीक है, अभी ये फिश क्या होती है, ये अनसुटेबल होती है कार्प्स के साथ पॉन्ड में रखने के लिए। क्यों? क्योंकि ये इसकी एनिमीज़ होती है, क्योंकि इसके साथ फूड के लिए और स्पेस के लिए दोनों के लिए कॉम्पीट करती है, उनके ऊपर फीड करती है। सो ऑफकोर्स ये जो हमारी फिशेज़ है उसके लिए अनसुटेबल होती है। ठीक है, अब हम लोग देखेंगे इसके कंट्रोल मेजर्स क्या है, क्योंकि अब इसको निकालना बहुत ज़रूरी है, तो उसको किस टाइप से निकाल सकते हैं वो हम लोग इस लेक्चर में देखेंगे, इसमें देखेंगे। सबसे पहले कंट्रोल मेजर है मैकेनिकल मेथड। मैकेनिकल मेथड में क्या आता है, रिपीटेड ड्रैग नेटिंग। अभी आपको पता है कि फिशेस को नेटिंग के जरिए निकाला जा सकता है, तो जो फिशेस हमको नहीं चाहिए उसको हम ड्रैग रिपीटेड नेटिंग के ज़रिए से निकाल देंगे। उसके बाद क्या है, जो बॉटम ड्वेलर्स होंगी मतलब कि जो नीचे रहने वाली है, बॉटम में रहने वाली फिशेज़ है, अब उनको पॉसिबल नहीं है इतना कि उसको नेटिंग से निकाला जा सके तो उसको हुक से या फिर लाइन से निकाला जाएगा। अभी हुक आपने देखा होगा कि फिशरमैन होता है, उसको ना वो एक हुक में एक अर्थवॉर्म या फिर उसका कोई भी फूड होता है, उसको लगा के वो बॉटम में डालता है ताकि जो भी उसको फ़िश निकालनी है उसको, वो फ़िश उससे अट्रैक्ट हो और वो बाहर निकल सके। ठीक है? अभी बॉटम ड्वेलर्स कौन होती है, कौन होती है? सिंगी हो गया मैगुर हो गया, ये सब वो बॉटम ड्वेलर्स होती है। अभी देखो जो ये इस मेथड्स जो हमने अभी देखे, उससे कंप्लीट रिमूवल ऑफ वो अपना पॉसिबल नहीं हो पाता है। सो फिर कंप्लीट रिमूवल के लिए क्या करना पड़ता है कि डी वाटरिंग करना पड़ता है कि पानी को पूरी तरीके से निकालो, उसको फिर से फिल्टर करके जो फिशेस तुमको चाहिए थी बस वही डालो फिर उसके अंदर। बट ये इकोनॉमिकली पॉसिबल नहीं है, मतलब इसमें कितना वो हो जाएगा कि पूरा वाटर निकाल के फिर उसको रिवर्स करो तो सबसे ज़्यादा फिर इतना वर्क नहीं करने वाला है। तो फिर इसको सॉल्व करने के लिए सर्टेन पॉइजन्स को यूज़ किया जाता है। पॉइजन्स मतलब पॉइजन्स जो टॉक्सिक केमिकल्स होते हैं वो पॉइजन्स में इंक्लूड किए जाते हैं। अभी पॉइजन किस टाइप का होना चाहिए, कौन सा सूटेबल पॉइजन होना चाहिए, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। It should kill the target fish at fairly dose. अभी जो टारगेट फिश होती है जिसको हमको किल करना है, उसको किल करना चाहिए इसने और फेयरली डोज पे, मतलब कम से कम डोज पे इसने टारगेट फिश को किल करना चाहिए। चीप होना चाहिए और इजीली अवेलेबल होना चाहिए। अभी चीप होंगी तभी तो एक फिशरमैन उसको अफोर्ड कर पाएगा। उसके बाद इजीली अवेलेबल होना चाहिए, यानी दस बार जगह आपको ढूंढना नहीं पड़ेगा, एक ही जगह उस जल्दी से मिलना चाहिए। उसके बाद है it should not have any adverse effect on the man and other animal. अभी इसका कोई एडवर्स इफेक्ट नहीं होना चाहिए मैन के ऊपर, या फिर स्किन एलर्जी हो रही है उसकी वजह से, या फिर दूसरे एनिमल्स को इसकी वजह से हार्म पहुँच रहा है, ये सब नहीं होना चाहिए। और इसनो ये इसको ना ना वो जो वाटर होता है उसको पॉल्यूट नहीं करना चाहिए, मतलब जो पानी है उसकी जो केमिकल कंडीशन है उसको मेंटेन रखना चाहिए, ठीक है। और इसमें फ्यू डेज फ्यू डेज़ के अंदर ना न्यूट्रलाइज होना चाहिए, क्योंकि जो हमारी फिजिकल और केमिकल कंडीशन है वाटर की वो मेंटेन रहनी चाहिए। तो इसलिए इसको जो हम लोगों ने केमिकल यूज़ किया उसके बाद ये पूरी तरीके से कम कुछ ही दिनों में न्यूट्रलाइज हो जाना चाहिए। ऐसा ऐसा एक सूटेबल पॉइजन हमको चाहिए होता है। अभी पॉइजन अलग अलग टाइप के होते हैं, एक तो प्लांट डेरिवेटिव्स होते हैं, क्लोरिनेटेड हाइड्रोकार्बन होते हैं, ऑर्गेनोफॉस्फेट होते हैं। सबसे पहले हम लोग देखेंगे प्लांट डेरिवेटिव्स। प्लांट डेरिवेटिव्स मतलब जो पॉइजन हमें प्लांट से मिल रहे हैं वो होते हैं प्लांट डेरिवेटिव्स। उसका पहला एग्जांपल है महुआ ऑयल केक। महुआ ऑयल केक में क्या होता है, four to six percent of saponin होता है। सेपोनिन एक ऐसा सब्सटेंस होता है जो जो वाटर में जाने के बाद एक सोप लाइक बबल फॉर्म करते हैं, ठीक है। ये क्या करते हैं, जो हमारी फ़िश है इसके ब्लड स्ट्रीम में जाते हैं गिल्स के ज़रिए से, और जो आरबीसीज होते हैं उसको होमोलाइसिस करते हैं। आपने लोगों ने देखा होंगे कि आरबीसीज के अंदर एक रेस्पिरेटरी पिगमेंट होता है हेमोग्लोबिन करके। अब वो हेमोलाइसिस करते हैं आरबीसीज को, मतलब आपके हेमोग्लो उसके जो फिशेज होती है उसकी हेमोग्लोबिन को डैमेज कर देते हैं। अब उसको हेमोग्लोबिन को डैमेज करेंगे तो उसको जो रेस्पिरेशन का सिस्टम है वो पूरी तरीके से डैमेज हो जाएगा। इस वजह से फिर आपको फ़िश की डेथ देखने को मिल सकती है। इसको आपको अप्लाई करना पड़ता है टू हंड्रेड पीपीएम से लेकर टू टू फिफ्टी पीपीएम तक। पीपीएम मतलब यानी कि पार्ट पर मिलियन, ठीक है? इसको इस इस डोजेज पे अप्लाई करना होता है। उसके बाद हमारा देखेंगे हम Derris root powder. Derris root powder में क्या होता है, one to five percent rotenone होता है एज अ एक्टिव पॉइजन। एक एक्टिव पॉइजन होता है रेटोनॉन जो कि वन टू फाइव परसेंट इसमें प्रेजेंट होता है। ये क्या करता है, रेस्पिरेशन जो सिस्टम होता है फ़िश का उसको डैमेज करता है, यानी कि अब रेस्पिरेशन डैमेज होगा तो फ़िश की डेथ हो जाएँगी, राइट। अब इसको हमको अप्लाई करना होता है फोर पीपीएम से लेकर ट्वेंटी पीपीएम तक, ठीक है। उसको three week at least three week before डालना पड़ता है जब हम पॉन्ड में फिशेस को स्टॉक करने वाले होते हैं। अभी क्या है, seed kernel of Croton tiglium, ये एक क्रोटॉन टिग्लियम जो है वो एक प्लांट का स्पेसीज है, उसका सीड कार्नल या फिर ऐसा कह सकते हैं आप लोग, सीड का जो कोट होता है ना, सीड के ऊपर की जो कवरिंग होती है उसको कहते हैं seed kernel of Croton tiglium. इसको भी हम यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आता है sugar cane jaggery and tamarind seed husk, इनको यूज़ किया जाता है as a poison, chemical poison, ताकि जो प्रीडेटरी फिशेज है, इंसेक्ट्स है, उनको किल किया जा सके। उसके बाद आता है हम tea seed cake. Tea seed cake में भी आप जो टी सीड्स होती है उसको ऑयल निकालने के बाद जो बच जाता है वो टी सीड केक की तरह वर्क करता है, ओके। उसके बाद आएगा क्लोरिनेटेड हाइड्रोकार्बन। क्लोरिनेटेड हाइड्रोकार्बन में आपको एग्जांपल देखने को मिलेंगे अल्ड्रिन, डायल्ड्रिन, एंड्रिन। एंड्रिन जो होता है वो most poison most poisonous chemical होता है फिशेस को मारने के लिए। उसके बाद क्या आता है टेवरिन ट्वेंटी। टेवरिन ट्वेंटी में भी एंड्रिन पाया जाता है जो कि एक एक्टिव पॉइजन की तरह वर्क करता है। उसके बाद हम लोग देखेंगे, उसके बाद है D D V P. D D V P एक ऑर्गेनोफॉस्फेट है जिसका एग्जाम जिसका लॉन्ग फॉर्म है डायमिथिल डाइक्लोरोविनिल फॉस्फेट, जिसे इंडिया में नुआन हंड्रेड ई सी के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। एक स्प्रे होता है जिसको हमें थ्री पी पी एम से लेकर थर्टी पी पी एम तक स्प्रे करना होता है फिश वो जो वाटर है उसके ऊपर, ताकि जो अनवांटेड फिशेज है अनवांटेड फिशेज है वो किल हो जाए। उसके बाद हम लोगों ने ये सब देखा कि इतने सारे केमिकल्स यूज़ किए जाते हैं। अभी हम लोग देखेंगे प्रीडेटर्स और उसके कंट्रोल्स क्या है। अभी हमने देखा कि एम्फीबियन एक प्रीडेटर्स है, अब उसको कैसे कंट्रोल किया जा सकता है वो हम लोग इसमें देखेंगे। जो एम्फीबियन है वो बहुत हार्मफुल होती है फिशेस के लिए। क्यों? क्योंकि वो डेवलपिंग कार्ब्स, डेवलपिंग स्टेज होती है ना जो कार्ब्स की फिशेस की, उसके ऊपर उसको फीड तो करती है, साथ ही साथ उसके साथ कॉम्पीट भी करती है फूड के लिए। अभी ये मोस्ट हार्मफुल जो एम्फीबियन है वो है फ्रॉग, ठीक है। अभी फ्रॉग को कैसे कंट्रोल किया जा सकता है? तो फ्रॉग को कंट्रोल ऐसे किया जा सकता है कि उसके जो एग्स हैं उसको डिस्ट्रॉय कर दिया जाए। उसके एग्स को स्कूप नेट से या फिर क्विक लाइम से डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। तो उसके एग्स के ऊपर क्विक लाइम डाल दो तो उसके एग्स डिस्ट्रॉय हो जाएंगे। और जो अडल्ट हमारी फ्रॉग होती है उसको ट्रैप ट्रैपिंग की मदद से भी कंट्रोल किया जा सकता है। उसके बाद हम लोग देखेंगे predatory reptiles and their control. Predatory reptiles यानी कि वाटर स्नेक, क्रोकोडाइल, ये बहुत हार्मफुल होते हैं उसके ऊपर क्योंकि वो वाटर में ही रहते हैं और वो फिशेस को फीड करते हैं। उसके ऊपर जो है ये भी नेटिंग से, नेटिंग की मेथड से निकाले जा सकते हैं वाटर के अंदर से, या फिर जो अपना इनलेट होता है वाटर का जहाँ से पानी का आप पॉन्ड के अंदर डाल रहे हो वहाँ पे एक फ़िल्टर लगाया जाता है जो जिसकी वजह से जो प्रीडेटरी इंसेक्ट्स है या फिर प्रीडेटरी रेप्टाइल्स है उनकी एंट्री ना हो पाए। उसके बाद हम लोग देखेंगे प्रीडेटरी बर्ड्स। प्रीडेटरी बर्ड्स में क्या आता है, सबसे पहले किंगफिशर और हेरॉन, ये सबसे ज़्यादा मोस्ट पाए जाने वाले प्रीडेटर्स हैं जो फिशेस के ऊपर फीड करते हैं। जो क्योंकि ये जो ये इतने हार्मफुल होते हैं क्योंकि ये एक, एक ही दिन के अंदर दस से लेके बारह फिशेस के ऊपर ऊपर फीड करते हैं। मतलब आपने अगर समझो सौ फिशेस को स्टॉक किया है तो दस से लेके बारह फिशेस तो एक ही दिन में कंज्यूम कर लेंगे। तो इनको ना किल किया जाता है शूट बाय गन, गन से शूट करके, या बट ये अनऑथोराइज्ड है लॉ के हिसाब से क्योंकि आप किसी भी एनिमल्स को ऐसे शूट नहीं कर सकते हो। तो इसको दूसरे तरीके से ट्रैपिंग, नेटिंग, इसके ज़रिए से इन्हें किल किया जाता है या फिर रिमूव किया जाता है। उसके बाद देखेंगे हम लोग प्रेडेटरी एक्वेटिक इंसेक्ट और उनके कंट्रोल। अभी प्रेडेटरी एक्वेटिक इंसेक्ट में ना सबसे पहले आपको ये बता दूँ कि यहाँ से आपको एमसीक्यू आ सकते हैं। ये जो है प्रेडेटरी एक्वेटिक इंसेक्ट्स, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए कि बैक स्विमर किसे कहा जाता है, एनिसोप को। उसके बाद है वाटर स्टिक इंसेक्ट किसे कहा जाता है, रनाट्रा को। उसके बाद है वाटर बोटमैन किसे कहा जाता है, कोरिजा को। उसके बाद ऑलिव बीटल किसे कहा जाता है, सैबिस्टर को। इस तरीके से आपको पूछ सकता है कि ये किसको कहा जाता है, तो ये आपको थोड़ा याद रखना होता है। उसके बाद है कि ये अभी ये इनके क्या हार्म्स है फिशेस के ऊपर। ये क्या करते हैं, फ्राई और स्पॉन जो स्टेज होती है कार्प की, स्पॉन मतलब जो बहुत इनिशियल स्टेज होती है छोटी, और फ्राई मतलब जब आपकी फ़िश है वो आपकी फिंगर जितनी हो जाती है ना उसे फ्राई स्टेज कहते हैं फ़िश की, ठीक है। इस स्टेज पे ये लोग फीड करते हैं फिशेस के। अब इसको आप निकाल सकते हैं इंसेक्ट इंसेक्ट नेट जो आती है उसके मदद से, बट जो इंसेक्ट नेट होती है वो एक सेटिस्फैक्ट्री रिजल्ट नहीं देती है। सो इसके लिए कुछ इमल्शंस यूज़ किए जाते हैं, ऑयल इमल्शन जिसे कहा जाता है, उसे यूज़ किया जाता है ताकि इसका कंप्लीट रिमूवल हो सके। तो oil emulsion of mustard oil और coconut oil and a cheap washing soap in the ratio of fifty six K G is to eighteen K G per hectare should be used. देखो ये जो ऑयल इमल्शंस होते हैं ना, जैसे वो मस्टर्ड ऑयल का इमल्शन हो गया, फिर कोकोनट ऑयल का इमल्शन हो गया, इसको चीप सोप के साथ यूज़ किया जाता है in the ratio of fifty six K G to eighteen K G K G per hectare पर, ताकि जो फिशेज है उसको रिमूव किया जा सके। एटलीस्ट इसको ट्वेल्व आवर्स से लेकर ट्वेंटी फोर आवर तक आपको डालना पड़ता है before the stocking of the fish seeds. जब हम फिश सीड डालने वाले हो तो उससे ट्वेल्व आवर्स या फिर ट्वेंटी फोर आवर्स के पहले आपको पहले आपको डाल के रखना होता है ताकि जो एक्वेटिक इंसेक्ट्स है उनसे फिशेस को बचाया जा सके। सो, यहाँ पर हम लोगों ने देखा कि एक्वेटिक प्रीडेटर्स क्या होते हैं, उनके कंट्रोल्स मेजर्स क्या है। सो नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग देखने वाले हैं फिश डिसीजेज, जो कि इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेक्चर होने वाला है। सो उसको मिस ना करें आप लोग, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आपके fisheries का जितना भी सिलेबस है वो यहाँ पे कवर हो जाएगा। So thanks for watching.